हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल कुक विद पीटी में आप सबका स्वागत है आज में आप सबको मूली का अचाहा बनाना सिखाऊंगी चलिए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन की चीजों की आवशक्ता पड़ेगी आदा किलू मूली, चार चम्मच पिसी हुई राई, चार चम्मच हरसों का तेल, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच नमप मूली को हमने गोलाकार में काट लिया है अब हम इसमें पिसी हुई राई डालेंगे लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर नमक और सरसों का तेल इस सारी चीजों को अच्छे से मिलाकर चार दिन के लिए ढखकर रख देंगे अचार को बीच बीच में चलाते रहें इस अचार में दूप लगाने की कोई भी आवशक्ता नहीं है चार दिन बाद हमारा अचार कुछ इस प्रकार बिखेगा जो खाने के लिए तैयार हो गया है और ये खाने में बहुत ही खटा हो गया इस अचार को ताजा खाने में ही इसका अस्टी मज़ा है ज्यादा से ज्यादा आप बारे से पंधे दिन के लिए से स्टोर कर सकते हैं अन्यथा ये अचार खराब हो जाएगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें दन्यवाद अन्यवाद